नमस्कार दोस्तों कैसे हो आप सब स्वागत है आप सभी का अच्छी टिप्स यूट्यूग चैनल में आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा भूल कर भी अपने सबसे अच्छे दोस्त को न करें डेट दोस्तों आप इस वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा देखिएगा ताकि आपको पूरी जानकारी प्राप्थ हो सके तो चलिए शुरू करते हैं कई लोगों को लगता है कि उनके बेस्ट फ्रेंड से बहतर उन्हें कोई समझ ही नहीं सकता है और इसलिए वो उसमें अपना पार्टनर खोजने लग जाते हैं पर क्या कई लोगों की तरह आपको भी ये लगता है कि बेस्ट फ्रेंड को डेट करना एक बहतर विकलत है अगर हां तो यहां कुछ ऐसे कारणों का जिक्र है जिसके आधार पर ये कहा जा सकता है कि बेस्ट फ्रेंड को डेट करना शायद एक सही फैसला नहीं है डेट पर जाना एक रोमानचक अनुभव होता है लेकिन अपने सबसे अच्छे दोस्त के साथ डेट पर जाना कुछ अटपटा हो सकता है विशेशग्यों की सलाह है कि बेस्ट फ्रेंड को डेट करना तभी काम्याब हो सकता है जबकि आपका बेस्ट फ्रेंड और आप एक जैसा सोचते हों वरना अलग-अलग सोच के चलते आपके बीच मतभेद आ सकते हैं बेस्ट फ्रेंड को डेट करने से बहतर है कि आप किसी दूसरे शक्स को डेट करें ऐसा करने से आपकी दोस्ती हमेशा सलामत रहेगी ऐसे में अगर आपका कोई दोस्त आपको डेट पर ले जाने की बात कहे तो आप उसे ये कारण दे सकते हैं एक क्या ये कुछ अटपटा नहीं है अपने सबसे अच्छे दोस्त को डेट करना क्या ये बात आपको कुछ अजीब नहीं लगती है खास तोर पर उन पलों के दौरान अगर आप दोनों लंबे समय से दोस्त हैं और आपने साथ में एक बहुत अच्छा वक्त बिताया हो तो उन पलों के दौरान असहर्षता आही जाती है दो वे आपको जरूरत से ज्यादा जानते हैं ये एक बहुत बड़ा कारण है जिसके चलते सबसे अच्छे दोस्त को देट न करने की सलाह दी जाती है आपका बेस्ट फ्रेंड होने का मतलब है कि वो आपको पूरी तरह से जानता है इस बात से कोई इनकार नहीं कर सकता है कि आप दोनों के बीच बहुत अच्छी समझदारी विटसित हो चुकी होगी लेकिन आपके हर राज का वो हमराज होगा ऐसे में ये स्थिती खतरनाक हो सकती है तीन दोस्ती पर संकट बेस्ट फ्रेंड को डेट करने का सबसे बड़ा नुकसान ये है कि ऐसा करने से आपकी दोस्ती प्रभावित हो जाती है चीजें उस तरह से आगे नहीं बढ़ पाती हैं जैसी अब तक होती आई है चार रिष्टा न तोड़ पाने की मजबूरी या तो आप कोई रिष्टा बना सकते हैं या फिर तोड़ सकते हैं पर बेस्ट फ्रेंड को डेट करने का एक नुकसान ये है कि आप न तो इस रिष्टे को तोड़ कर आगे बढ़ सकते हैं और नहीं इसे नकार सकते हैं पांच एक नए दोस्त की तलाश जब आप एक बहुत अच्छा दोस्त खो देते हैं तो जिन्दगी में एक खालीपन सा आ जाता है जिसे भरने के लिए आप एक बार फिर से तलाश शुरू कर देते हैं पर ये जरूरी तो नहीं कि हर बार आपको एक बहतर दोस्त मिल ही जाए तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही अगर आपको जानकारी पसंद आई है तो वीडियो को छोटा सा लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब करके घंटी का बटन जरूर दबा लें धन्यवाद